दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। सोमवार 20 नवंबर सन 2023। दोस्तों आज के एपिसोड में हम मसालों में सबसे महत्वपूर्ण मसाला लाल मिर्च यानी रेड चिली पर बात करेंगे। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों Ajayastromoneyguru संभवतः देश का पहला चैनल है जो 42 commodities 5 मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक प्रस्तुत करता है। दोस्तों हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ साथ यदि आप Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो अवश्य कीजिएगा। लाल मिर्च एक महत्वपूर्ण मसाला है और इसके बगैर भारतीय खाना बनना संभव नहीं है। पूरे देश में इसकी खेती की जाती है और यदि हम कृषि किसान कल्याण मंत्रालय के आंकड़ों की बात माने तो फसल सीजन साल 2022-23 के दौरान पूरे देश में लगभग 8.52 लाख हेक्टेयर में लाल मिर्च की खेती की गई थी। इसमें 19.58 लाख टन लाल मिर्च का उत्पादन होने का अनुमान है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, गुजरात और तमिलनाडु में लाल मिर्च के मुख्य उत्पादक राज्य माने जाते हैं। ये सभी राज्य मिलकर देश में उत्पादित लाल मिर्च का तिरानवे प्रतिशत यानी 93% योगदान देते हैं। तमिलनाडु के प्रमुख मिर्च उत्पादक जिलों में बुआई अक्टूबर महीने के दौरान की जाती है और यहाँ पर इसकी खेती एकल फसल के रूप में की जाती है। व्यापारी साल भर मांग पूरा करने के लिए कटाई की अवधि के दौरान अपना स्टॉक जमा करते हैं। साल 2022-23 के दौरान तमिलनाडु में 0.49 लाख हेक्टेयर में लाल मिर्च की बुआई की गई थी, जिसमें 0.22 लाख टन सूखी लाल मिर्च का, का, की, का उत्पादन हुआ था। मुंडू और सनम तमिलनाडु में उगाई जाने वाली मिर्च की प्रमुख किस्में मानी जाती है। दक्षिण भारत के दो प्रमुख उत्पादक राज्य आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की मंडियों में लाल मिर्च की आवक अभी धीमी चल रही है। साथ ही कारोबार में भी सुस्ती है। मध्य प्रदेश में इसकी नई फसल की आपूर्ति हो रही है और 10 से 15 दिन बाद आवक बढ़ने की की संभावना बन सकती है। गौरतलब है कि ये, ये इस समय नवंबर के अंदर, अक्टूबर और नवंबर के अंदर मध्य प्रदेश की लाल मिर्च की आवक शुरू होती है। इस बार थोड़ा डिले हो रहा है। गौरतलब है कि घरेलू प्रभाग में लाल मिर्च की मांग कुछ दिनों तक सीमित रह सकती है, इसलिए इसकी कीमतें मुख्यतः निर्यात प्रदर्शन पर ही निर्भर रहेगी, क्योंकि निर्यात के अच्छी मांग ही इसके दाम और आगे बढ़ा सकती हैं। जहां तक गुंटूर मंडी में रोजाना औसतन 35 से चालीस हजार बोरी की आवक हो रही है और आज के यानी बीस अक्टूबर बीस नवंबर के भाव, ताज़ा भाव आपसे हम शेयर कर रहे हैं। आपको हम गुंटूर मंडी ले चलते हैं आंध्र प्रदेश की, जहां पर लाल मिर्च तीन सौ चौंतीस एस टेन नंबर एक सौ सत्तर से दो सौ तीस रुपये, तेजा दो सौ से दो सौ अड़तीस रुपये, सिनेजेटा बाइटगी एक सौ पचास से एक सौ पिचासी के भाव हैं। दो सौ तिहत्तर नंबर एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे बताए जा रहे हैं और इंडो पाँच नंबर एक सौ अस्सी से दो सौ पैंतीस है। तीन सौ इकतालीस नंबर एक सौ सत्तर से दो सौ पाँच और डीडी एक सौ साठ से एक सौ पचानवे है। तेजा डीलक्स की क्वालिटी के अंदर दो सौ बत्तीस से दो सौ पैंतीस के भाव आज मंडी में बताए जा रहे हैं और दो दो हज़ार तियालीस नंबर दो सौ अस्सी से तीन सौ पचास के भाव बताए जा रहे हैं। साथ साथ यदि हम वारंगल मंडी में चलें तो वारंगल मंडी के अंदर तेजा के भाव दो सौ दस से दो सौ पैंतीस, तीन सौ इकतालीस नंबर के भाव एक सौ अस्सी से दो सौ और वंडर हॉट दो सौ तीस से दो सौ पैंतालीस के भाव बताए जा रहे हैं। साथ साथ खम्मम की, की बात करें तेलंगाना में तो तेजा क्वालिटी के भाव में लाल मिर्च के दो सौ से दो सौ दस हैं, फटकी एक सौ पचास के भाव बताए जा रहे हैं। लाकर अभी लाल मिर्च की के दाम सामान्य बताए जा रहे हैं, जबकि नवंबर महीने के तीसरे तीसरे से चौथे सप्ताह मध्य प्रदेश की मंडियों में लाल मिर्च की आवक बढ़ने की संभावना बताई जा सकती है। साथ साथ गुंटूर मंडी के अंदर के जो गुंटूर और, और बाकी मंडियों के भाव हमने आपको आपसे साझा किया है। गौरतलब है कि यदि निर्यात की मांग मजबूत नहीं रही तो कुछ समय तक लाल मिर्च की तेजी के अंदर प्रभाव पड़ सकता है। दूसरी ओर ये भी खबर निकल के आ रही है कि तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय कोयम्बटूर के कृषि एवं ग्रामीण विकास अध्ययन केंद्र ने किसानों को सनम किस्म की लाल मिर्च की बुआई करने की सलाह दी गई है। हालांकि उत्तर पूर्व मानसून यानी नॉर्थ ईस्ट मानसून और अन्य उत्पादक राज्यों से में तमिलनाडु की सनम सनम किस्म की लाल मिर्च की सप्लाई बढ़ने पर कीमतों में बदलाव भी हो सकता है। लेकिन खास बात यह है कि मूल्य पूर्वानुमान मूल्य पूर्व अनुमान टीम ने तिरुनेलवेली विनियमित बाजार के पहले पंद्रह साल के आंकड़ों का विश्लेषण करने के बाद सनम की कीमतों को सनम किस्म की लाल मिर्च की, की, की कीमतों को लेकर ये बात कही है। गौरतलब है कि लाल मिर्च की खेती करने वाले किसान के लिए खुशखबरी है, क्योंकि इस संस्थान के अनुसार दो हज़ार चौबीस के अंदर लाल मिर्च के दाम बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, लाल मिर्च हो या फिर काली मिर्च, छोटी या बड़ी इलायची, लौंग, मसाला, इस सभी की जानकारियों के लिए Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल है। दोस्तों, लाल मिर्च के अंदर क्या आगे मुनाफा वसूली कर लेनी चाहिए या और करना चाहिए इंतजार? जैसे हमने दक्षिण भारत के सारी जानकारियां आपसे शेयर की, मध्य प्रदेश की भी जानकारियां आपसे शेयर की। दोस्तों, समय से मुनाफा वसूल करना, समय से माल खरीदना यानी एंट्री और एग्जिट एक महत्वपूर्ण पॉइंट व्यापार के लिए होता है। और आपको मसाले हों या फिर ड्राई फ्रूट्स या फिर खाद्य तेल या फिर अनाज, दालें, इन सभी पर हमने अपडेट देने का प्रयास किया है जो कि सत्य साबित होते देखे गए हैं। दोस्तों दोस्तों अधिक जानकारी के लिए, विशेष रिसर्च रिपोर्ट्स के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। लाल मिर्च में आने वाले समय के अंदर कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन होने की संभावनाएं बन रही हैं। क्या यह तेजी की होगी या फिर मंदी की, विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कीजिए। नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं। All the very best, good luck, happy trading.